हेलो बच्चो वेलकम तू मैं चैनल सीड अकेडमी और मैं हूँ आपके साथ नहाँ आज का सेशन हमारा मैंट्स का है यह मैंट्स का डेसिमल का पार्ट टू है पार्ट वन और बना चुकी हूँ और अपलोड हो चुका है जिन बच्चों में भी पार्ट वन नहीं देखा है प्लीज बेसिक्स क्लियर करने के लिए डेसिमल के आप पार्ट वन जरूर देखें तो आज पार्ट टू में हम बेसिकली जो डेसिमल है उसका एडिशन और सब्ट्राक्शन करना सीखें गए तो चलिए स्टार्ट करते हैं जैसा मैंने आरेडी आपको बताया बचो कि लास्ट क्लास में हमने सीखा था कौन ग्रेटर दन है जब हमें दो डेसिमन नंबर मिलते हैं और उनको हमें कमपैरिजन करना होता है कि कौन बड़ा है या कौन छोटा है तो हम वो कैसे फाइंड आउट करते हैं तो आज हम वही दो नंबर्स को अड़ करेंगे तो चलिए पहला एक्जामपल में आपके सामने देती हूँ कि अगर पहला एक्जामपल आपके पास आता है कि अड़ 25.60 and 13.15 तो बहुत सिंपल है स्टार्टिंग हम लोग बिल्कुल सिंपल से करेंगे तो इसमें आप क्या करेंगे बिटा आपको देखना है जो सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर चीज होती है जो आपको माइड में रखना है कि addition करते time कि आपको decimal हमेशा decimal के नीचे ही आना चलि तो इसमें क्या होगा आपका कोई वीडियो जी आप पहले लिख सकते हो 25.6013.15 तो यहाँ पर क्या हुआ आपको decimal के नीचे क्या हुआ है decimal आया है तो यहाँ पर आप क्या करेंगे से प्रोसीजर रहता है लेट साइज से स्टार्ट करते हैं तो 0 प्लस 55 हो गया आपका 6 प्ल आपको पहले भी बताया था कि जब कोई भी decimal है एक डिजिट में स्टिफ एक ही decimal आ सकता है तो यहाँ पर आपका decimal आ गया है 5 प्लस 3 इस 8 और 2 प्लस 1 इस 3 तो आंसर विल भी 38.75 और मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया भी था कि how to pronounce कि आपको कैसे बोलना है तो आप इसको 75 भी बोलेंगे इसको बोलेंगे 38.75 तो hopefully एक लिया है आपको बहुत सिंपल सा एक्जामपल मैंने पहला लिया है उसकी बाद हम लोग दूसरा एक्जामपल लेते हैं अगर मान लेजिए कि दूसरा एक्जामपल आतल है आपके पास ओके ध्यान से देखिए बचो अब यहाँ पर क्या है अब यहाँ पर कोशिन है एड 36.5 प्लस 90.25 तो यहाँ पर आप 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 अडरेड ही देख रहे हैं कि दो डिजिट मेरे पास है तुसरा से पहले मैंने अपनी फर्स डिजिट को लिखा अब यहाँ पर क्या होगा बिटा डेसिमल हमेशा डेसिमल के नीचे ही आता है तो यहाँ पर आपका प्या होगा पहले आपका 19 आएगा क्योंकि फिर डेसिमल है फिर 25 है अब आप यहाँ देखेंगे कि यहाँ तो सिर्फ 5 है यहाँ तो कुछ नहीं है तो in that condition जहाँ पर भी आपकी प्लेस खाली रह जाती है चाहे वो addition है चाहे वो subtraction है तो आप उसको प्लस करेगे तो क्या हो जैगा 5 हो जाएगा This is 7.5 and 5 तो clear है आपको तो 36.5 को आप plus करते हैं 19.25 में तो आपका answer आता है 55.75 Clear है? बिलकुल भी आप confused नहीं करेंगे Last वाली digit इसकी इसकी last वाली digit में plus नहीं होगी आपको याग रखना है कि decimal हमेशा किसके decimal की नीचे ही आना चाहिए एक example और लेते हैं हम लोग यहाँ पर थोड़ा clear करने के लिए ध्यान से रेकिए कि मैं क्या कर रही हूँ सिर्फ एक ही rule है कि आपको decimal को decimal के नीचे लेना है जैसे अगर मां लीजे कि अगर मैंने यहाँ पर लिया है कि 7.32 और दूसरा मेरे पास है and another digit is 15.01 ठीक है तो यहाँ पर आप देखेंगे तो सबसे पहली हम पहली अपनी digit उतारते हैं तो पहली digit मैंने लिखा 7.32 है मेरी पहली digit अब यहाँ पर क्या है बिटा जो decimal से आगे कितनी digits है दो डिजिट है कितनी digits है दो डिजिट है तो यहाँ पर यह decimal क्या होगा मेरा इसके नीचे आएगा आप यहाँ पर कितनी digits है दो है तो पहला वह 7 के नीचे क्या आएगा 5 आएगा और 1 आएगा तो आप ऐसे लिखेंगे और decimal के पीछे पर दो डिजिट है तो यह आएगा 0 और 1 अब आप और रेड़ी देंगे अगर आपको addition करना है तो आपको कहाँ पर एक place खाली दिखाई दे रहा है यहाँ पर आपके पास एक place खाली है 1 के साथ कुछ नहीं यह उपर तो आप अपनी मर्जी से चाहे तो 0 लगा सकते हैं नहीं चाहे तो ऐसी छोड़ सकते हैं तो ज़्यादा तर मैं बच्चों को बहती हूँ कि आप 0 लगा लीजे ठीक है confusion नहीं होगा तो 2 प्लस 1 इस 3 होगे आपका 3 प्लस 0 3 है यहाँ आपका decimal है 7512 होता है और 1 प्लस 01 होता है प्लस 1 जो आपका carry होगा है और यह आपका होगे 22.33 क्लियर है आप तो आप आपको समझ में आ रहा है कि कैसे आप एक डिजिट को दूसरी डिजिट में आड करते हैं decimal should become just below the upper decimal ठीक है यह आपको ध्यान रखना है don't forget अगर आप एक example और में लेती हूँ कि अगर मान लीजे कि एक डिजिट में decimal है और दूसरी डिजिट में decimal नहीं है अगर हम मात करते हैं कि 125 आपको add में add करना है आप मान लीजे इसको आपको add करना है 7.36 add करना है या बोल सकते हैं 17.36 को add करना है तो already मैंने आपको अपनी previous class में बताया था बेटा कि जो number होता है जो भी अपनी digit होती है अगर उसमें decimal नहीं है तो हम क्या करते हैं यह मानते हैं कि decimal वो digit खतक होने के last में decimal है जैसे मैं आपको last time एक example भी दिया था कि अगर मेरे पास 100 rupees है यह 100 rupees है तो मैं इसको और भी कैसे लिख सकते हैं इसको लिखने का एक और pattern होता है that is called 00 तो यह क्या होता है दोनों क्या है same है तो यहां पर 100 लिख दीजिए यह 100.00 लिख दीजिए वो भी same ही होता है तो in that condition आपको क्या होगा कि आपको 125 में 17.36 क्या करना है add करना है तो यहां पर क्या हुआ 125 हुआ है आपका पहले 125 लिखेंगे ठीक है तो dot हमारा कहा रहेगा सबसे last में है हमने माला कि हमारा जो decimal है सबसे last में है ठीक है और यहां पर क्या है 17 17 का decimal यहां पर आएगा और 17 के पीछे कितनी digits है 2 digits है तो यह हो गई 36 और यहां पर क्या हो गई 17 हो गई तो अब आप इसको add करेंगे तो क्या हो जाता है 6 हो गया 3 हो गया 12 का 2 4 और 1 that is 142.36 तो आपको answer अपना समझ में आया कि अगर आप 125 रुपीज में 17.36 रुपीज आड करते है यह तो आपका answer आता है 142.36 hopefully आपको समझ में अगर आपको 1 decimal नहीं है और 1 decimal है तो आप मालते हो कि जो उसका decimal है वो सबसे last में है कहां पर है सबसे last में है एक example और लेते है इसका सेम में लेती हो कि अगर मेरे पास एक number है मान लीजे मेरे पास एक number है 22 है और उसमें मुझे add करना है आप माल लीजे कि मुझे add करना है 3 point 13.65 तो यहां पर क्या हुआ 22 आपका कैसा number है without decimal number है आपका natural number है तो natural number में क्या हुआ 22 आपका सबसे पहले decimal कहां मालेंगे सबसे last में decimal हमारा यहां पर होगा 22 खदम होने के बाद तो यहां पर क्या होगा 2 0 extra अपनी तरफ से लगा लिया तो अब क्या हुआ इसके नीचे क्या लिखा जाएगा 13.65 तो अब आप इसको add करते हो तो 5 6 5 3 तो answer will be 35.65 clear है आपको यह condition होगी जब आपके पास एक natural number है और एक decimal digit होगी और उन दोनों को आपको addition करना है in that case आपको यह चीज़ follow करना है एक example और लेते हैं लेकिन अभी different pattern का लेते हैं 7.536 and 1 2 3.5 आप यहां पर आप देखेंगे कि decimal क्या है दोनों के बहुत अलग-अलग है यहां अगर पहली digit में बात करते हैं तो decimal से left side में सिर्फ एक digit हमारी आती है और अगर दूसरी digit की बात करते हैं दूसरी number की बात करते हैं तो decimal से आगे हमारी क्या है 3 digit आ रही है तो इस case में हम क्या करेंगे सबसे पहले आप call भी एक number उतार लीजे अगर मैंने यह उतारा 7.536 फिर से आपको क्या follow करना है सिर्फ एक बात find में follow करनी है देचिमल के नीचे ही decimal को लगाना है ठीक है तो यहां पर decimal कहा पर है तो इस point से आगे कितने digits आएंगी तीन डिजिटत आएंगी दीख रहा है beast कि यहां पर decimal से आगे कितने डिजिटस आएंगी तो यहां पर आप क्या लिखिएगे 3,2,1 और decimal से पीछे कितनी digit है only one digit है तो ये आपका हो गया 5 देखा आपने मैंने कैसे इसको लिखा फिर से एक बार गौर फर्माएंगे कि यहाँ पर 7.536 है बिटा तो 123.5 आपको लिखना है decimal के नीचे सबसे पहले decimal के नीचे आपको decimal लगाना है फिर decimal के पीछे जस्ट एक बिजिट आपकी है जो मैंने यहाँ लिखा और decimal से आगे कितनी digits है तीन डिजिट है 3,2 और 1 तो यहाँ से उल्टा लिखेंगे 3,2 और 1 तो यहाँ पर आपको clear हो गया अब मैंने आपको बताया था कि ऐसे जब आप अपना pattern follow कर लेते है तो आपको जो भी खाली जगा बच्ती है जो भी जिस जगा के नीचे या किसी के उपर जो खाली जगा बच्ती है वहाँ पर आप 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 अटोमेटिकली जीरो पुट कर सकते हैं तो यहाँ पर आप आप already देख रहे है कि 6 के नीचे कुछ नहीं है तो मैंने एक 0 लगा दिया 3 के नीचे कुछ नहीं है तो यहाँ पर भी 0 लगाया 2 के उपर कुछ नहीं है तो यहाँ पर 0 लगाया और 1 के उपर कुछ नहीं है तो यहाँ पर भी 0 लगाया And the answer will be 6, 3, 5 or 5, 10, 1 carry किया 11, 1 carry 3, 1 So answer will be 131.036 Clear है आपको, बहुत ध्यान से इसको लेखेंगे इसमें जादा तर बच्ची confused होते हैं और गलत करते हैं लेकिन आपको गलत नहीं करना है आपको बहुत अच्छे से समझ के इसको चलना है तो आप यह भूलें के नहीं के अडिशिन कैसे करना है यह आइ थिंग फेर्ट 6 स्टैंडर्ड बे बहुत इच्छे से समझा जाता है और प्रॉपर एक चाप्टर होता है इसका और 9 टैंक में तो यह पार्ट बन के हर जगा आता ही है प्लीज बचो जिसने भी मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि अगर आपको मेरी वीडियो देखनी है और उसकी इंफोर्मेशन चाहिए तो डैफिनिटली आपको सब्सक्राइब करना मड़ेगा जिससे लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आप सब पहुंशती रही और बिलकुल मैच से डरने की जुरूरत नहीं है अगर आपको कुछ भी कनफЮुजन है आपको कमेंट बॉक्स में लिखिए आप प्राक्टीस करिए अगर आपको कुछ नहीं आ रहा है तो आपको कुछ कुल नहीं आरह करको है है जितना हो सब्सक्राइब करों लेकिन हाड़ वर्क और महनत दोनों आपको करना है ठीक है तो चलिए नेक्स्ट को टापिक पर आते हैं यह हमने क्या पड़ा है एडिशन का पड़ा है कि अड कैसे किया जाता है ठीक है अभी बात करते हैं कि अगर बात आती है यह पेली कंडिशन हम लेते हैं कि एक नॉर्मल है और एक डैसिमल में तो अगर मैंने यहां पर ले लिः यहां पर 13 है माइनस आपका 3.65 आपको माइनस डैसिपने चाहि आरो सब्स Hungarian है कि कौन सा नंबर बड़ा है मैंने आपको बताया था सबसे पहले आपको देखना है कौन सा नंबर बड़ा है तो decimal से आगे यहाँ 3 है और यहाँ 13 है तो of course 13 बड़ा है तो सबसे उपर हम क्या लिखेंगे पहला नंबर हमारा 13 आएगा यहाँ पर मैंने decimal लगाया और अपनी तरफ से 2-0 लगाई जो मेरा हमारा प्रोसिजन रहता है जब decimal रही है तो और आपको decimal के साथ डील करना है तो आपको अपने नंबर को इस पॉम में लाना पड़ेगा तो आपके रहे क्या होता है कोशिन इजी हो जाता है ठीक है उसके बाद क्या होता है बटा आपको क्या माइनस करना है 3.65 डेसिमल के नीचे क्या लिखना है डेसिमल ही लिखना है ठीक है बाकि इसमें और चेंज नहीं होते जैसे आप नॉर्मल सब्ट्राक्ट करते हो तो वही आपको करना है यहां पर 3 से आपने ट क्यारे किया क्यारे पर रवर्ड रवड रवा 10 में से 5 हो गया 9 में से 6 त्री हो गया यहां पर 12 बच्चा और 12 में से आपके 3 जाते हैं तो 9 बचते है तो आंसर विल बी 9.35 क्लियर है आपको ध्यान से देखिए कोई चेंजिस नहीं है सिर्फ आपको आपको आपना जो नाचरल नंबर है उसको डेसिमल पॉर्म में लिखा सबसे पहले मैंने जो आपने देखा कि सबसे लास्ट में डेसिमल लगाना है और उसके पीछे 2 जीरो लगा देनी है दो, एक, तीन, चार्ट जितनी भी डिजिट होगी उस हिसाब से आप जीरो पुट कर सकते हो उसके बाद आपका 3.65 है तो आपने डेसिमल के हिसाब से इसको लिखना है डेसिमल के नीचे डेसिमल आता है और 3 इधर आएगा और 65 इधर आएगा फिर आपने इसमें से क्यारी करके आपने यहां से इसको माइनस कर दिया और आपका अंसर आता है 9.35 होपफुली आपको समझ में आया होगा कि बहुत सिम्पल है बस दो, तीन बातों का ध्यान रटना है सेकिंड कोईशन लेते हैं एक और कोईशन हम लोग ऐसा लेंगे अगर मान लीजे एक थोड़ा समय बड़ा डिजिट लेती हूँ कि अगर मेरे पास 148 है जिसमें से आपको माइनस करना है मान लीजे आपको 18.62 माइनस करना है ठीके बिटा तो यहां पर भी एक नाट्रल है और एक आपका डेसिमल फॉर्म में है तो सबसे पहले आपको देखना है कौन बड़ा है अपकोस आपको 148 बड़ा है तो आप क्या करेंगे सबसे उपर आपका जो ग्रेटर नमबर होता है वो आता है 148 आगया इसको किस में ले लारी हूँ मैं बड़ा है डेसिमल फॉर्म में तो डेसिमल फॉर्म में ले जाने के लिए क्या करूंगी मैं इसको यहां पर डेसिमल लगाया और दो जीरो लगा दिया अब क्या होगा इस नमबर को इसमें से माइनस करना है तो 18 क्या हुआ पिटा आपका इसके नीचे आएगा तो 18 आपका यहां पर आएगा क्योंकि डेसिमल आपका साथ में चलना है डेसिमल को डेसिमल की नीचे ही आना है आप उसे left right नहीं ढूमा सकते हैं चिक हैं और यहां पर आपका क्या हो जाएगा 62 हो जाएगा अब आप इसको subtract कर सकते हैं यहां से carry किया 10 8 हो गया आपका 9 हो गया 3 हो गया यहां पर 3 2 हो गया 1 हो गया तो आपका answer आता है 129.38 तो that will be your answer कि अदर 148 में से 18.62 को decrease किया जाता है यह subtract किया जाता है तो आपको 129.38 मिलता है तो अब आप लोग सोचेंगे जब दो डेसिमल को आपस में सब्ट्रैक्ट किया जाता है अगर मैं दो डेसिमल की डिजिट्स लेती हूं तो उनको कैसे करना है अगर माल लीजे सेम डिजिट है 7.45 है माल लीजे माइनस किया है उसमें से 2.15 को माइनस करते है तो बहुत सिंपल है आप लोग कर सकते हैं सबसे पहले हम लोग लिखेंगे बड़ा कौन है यहाँ पर डेसिमल से आगे 2 है यहाँ पर डेसिमल से आगे 7 है तो हमारा 7 क्या है बड़ा है तो 7.45 में से आपको क्या करना है 2.15 को डिक्रीज करना है यहां माइनस किया मैंने तो 5 में से 5 गया आपके 0 4 में से 1 गया 3 और 5 में decimal और यहां पर 5 बेटा यहां पर आपका आंसर आता है 5.30 और इसको आप यहां पर 5.3 भी लिख सकते हैं बोट आज सेम ठीक है? जब पीछे की 0 होती है उसको आप अपनी तरफ से हटा सकते हैं यह दोनों सेम हैं तो यह आपका आंसर आता है बस आपको ध्यान रखना है कि decimal के नीचे क्या होना चाहिए? decimal ही होना चाहिए तो इसका clear है? एक example और हम लोग लेंगे यहां पर तो यह question थोड़ा सा मैंने change की आया सबसे पहला मैंने step आपको क्या बताया था कि सबसे पहले अगर उसने दिया है कि यह बढ़ा है तो ठीक है नहीं दिया है तो find out करना है कि कौन सा जो term है कौन सा जो number है वो बढ़ा है तो यहां पर 13.62 है और एक है 214.5 तो आप already देख रहे हैं कि जो decimal से आगे होते हैं पहले हम सबसे पहले क्या करते हैं उनका comparison करते हैं तो decimal से आगे यहां पर मेरा 13 है और यहां पर 214 है तो कौन बढ़ा है? अफकोस 214 बढ़ा है तो आपको सबसे पहले क्या पता चला पहला step कि आपको find out करना है कि कौन से digit बढ़ी है तो यहां पर 214.5 सबसे पहले मैंने लिख दिया दूसरे step में बढ़ा आपको क्या करना है? दूसरे step होता है decimal को decimal के नीचे लिखना है आपको term को ऐसे arrange करना है कि जो decimal है वो हमेशे decimal के नीचे ही आएगा बाकि terms कोई कहीं पर भी जा सकती है वो depend करते हैं उपकी positions पे लेकिन decimal हमेशे decimal के नीचे ही आता है तो in that condition आपको दिख रहा है decimal मेरा यहां पर है और उससे आगे मेरी दो डिजिट है तो दो डिजिट मेरी यहां पर आएंगी और दो डिजिट पीछे है यह मेरा दूसरा step पूरा हो गया दूसरा step पूरा होने के बाद मुझे तीसरे step में क्या करना था तीसरे step में आपको करना होता है कि अगर कोई भी आपकी जगा खाली छुटी हुई है कोई भी नंबर के नीचे डिजट के नीचे या उपर कोई space empty है तो वहाँ पर आपको 0 put कर देना है तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि 2 से उपर मैंने 0 put किया और 2 से एक नीचे 0 put किया और तीसरे step में आपको नॉर्मल इसको क्या करना है सब्ट्राक करना है चिक है तो आपको अब आपको ने क्या किया मैनस किया 10 में से 2 गए that is 8 चिक है 14 में से 8 गए that is 14 में से 8 no sorry it's 14 में से 6 गए that is 8 और उसके बाद आपको यहापर 0 this is again 0 and this is 2 तो बेटा आपका आंसर जो आता है वो 200.88 आंसर आएगा clear है hopefully आपको समझ में आया होगा कि आपको arrange कैसे करने है numbers और कैसे decimal के नीचे decimal लिखना है सिर्फ steps यार कीजिए एक step के बाद दूसरे step को follow कीजिए कभी भी life में decimal में addition subtraction में गलती नहीं होगी तो आपको simple follow करना है कि सबसे पहले देखना है कि कौन से आपको जो digit है जो number है वो बड़ा है उसके लिए comparison करना है decimal से आगे वाले number को अगर वो same है तो then you have to go behind that the decimal उनको compare कीजिए जो आपका जो greater number है उसको उपर लिखिए smaller number है उसके decimal के साथ match करते हुए आपको उसका number लिखना है decimal की नीचे हमेशा decimal जाएगा उसकी बाद जो empty places बचते हैं चाहे वो digit के उपर हो चाहे वो digit के नीचे हो वहाँ पे आपको zero put करना है और उसके बाद normal तरीके से आपको अपना answer निकालना है तो hopefully आपको समझ में आए होगा addition और subtraction in a decimal form इसका next multiplication division हम लोग इसके next part में करेंगे तो please don't forget me to subscribe and share to your friends and मिलती हो next video में thank you, bye